Bollywood में कई अभिनेता ऐसे हैं जो अभिनय में आने से पहले किसी और प्रोफेशनल में थे, जैसे अक्षय कुमार अभिनय की दुनिया में कदम रखने से पहले मार्शल आर्ट्स टीचर थे। दोस्तों, Bollywood में ऐसे ही उदाहरण कई और भी हैं। हालांकि ये सब आज से नहीं बल्कि पिछले कई दशकों से चलते आ रहा है। Bollywood की ऐसी ही एक अभिनेत्री की बात हम आज करेंगे जो अभिनय में नाम कमाने से पहले ही राष्ट्रीय स्तर पर अपनी पहचान बना चुकी थी। इस पहचान को बनाने के बाद ही उनका Bollywood में डेब्यू हुआ था। दोस्तों, हम बात कर रहे हैं अपनी परफेक्ट कॉमिक टाइमिंग के लिए पहचानी जाने वाली अभिनेत्री शुभा खोटे के बारे में। दोस्तों, शुभा खोटे hindi फिल्मों की एक ऐसी अभिनेत्री हैं जिन्होंने शीघ्र अभिनेत्री के तौर पर Bollywood में कदम रखा। इसके बाद वो बेहतरीन comedian बन गई। उनकी कॉमिक टाइमिंग की आज भी मिसाल दी जाती है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि शुभा Bollywood में डेब्यू से पहले स्पोर्ट में एक्टिव रही हैं। इसके बाद ही उन्होंने रूपहले पर्दे पर कदम रखा था। दरअसल शुभा खोटे फिल्मों में आने से पहले साइकिलिंग और स्विमिंग की नेशनल चैंपियन रह चुकी हैं। दोस्तों, शुभा ने अपने एक इंटरव्यू के दौरान बताया था कि उनको स्विमिंग और साइकिलिंग का शौक लंबे अरसे से चलते आ रहा था, लेकिन Bollywood स्टार बनने के साथ ही उन्हें साइकिलिंग करने में मुश्किल होती थी क्योंकि लोग उन्हें पहचानने लगे थे। हालांकि उन्होंने स्विमिंग करना जारी रखी, लेकिन समय की पाबंदी यहाँ भी उनके आड़े आ गई। दोस्तों, शुभा खोटे ने अपने सफल फिल्मी सफर को बीच में ही कुछ समय के लिए छोड़ दिया था। दोस्तों, इंटरव्यू के दौरान उन्होंने बताया था कि ऐसा उन्होंने अपनी शादी होने के बाद बच्चों की परवरिश की खातिर किया था। शुभा बताती हैं कि शादी के बाद जिम्मेदारियां बढ़ गई, बच्चे हुए, बच्चों को पाल पोस कर बड़ा करना था और बच-, मैं बच्चों के लिए आया रखने के बिल्कुल खिलाफ थी। मैं समझती हूँ कि आया ही नहीं बल्कि कोई भी और बच्चों को देखभाल इतना नहीं कर सकता जितना एक माँ कर सकती है, इसीलिए कुछ दिन तक मैंने फिल्मों से दूरी बना रखी थी। शुभा जी मराठी परिवार से ताल्लुक़ रखती थी, फिर भी उनकी hindi बहुत ही अच्छी थी। दोस्तों, जब उनसे पूछा गया कि मराठी परिवार से होने के बावजूद आपकी hindi इतनी अच्छी कैसे है, तो इस सवाल के जवाब में उन्होंने कहा कि उन्हें लता ने hindi सिखाई थी। वो ऐसे कि शुभा जी को बचपन से ही गीत संगीत का बहुत ही शौक था। वो हमेशा रेडियो पर लता जी के गाने और उनकी आवाज़ को सुनते हुए कोई भी काम किया करती थी दोस्तों, इसीलिए उनकी hindi इतनी अच्छी थी। शुभा खोटे का नाता बचपन से ही स्टेज शो से रहा है। तीन साल की उम्र से वो अपने पिता के साथ स्टेज शो किया करती थी दोस्तों, जिसकी वजह से वो बड़ी होकर एक बेहतरीन अदाकारा बनी। स्पोर्ट में नाम कमाने के बाद शुभा जी के लिए Bollywood के दरवाजे खुल गए थे दोस्तों, जिसे उन्होंने बखूबी निभाया है। उनके भाई विजू खोटे भी अभिनय के क्षेत्र में थे। वो शोले में अपने संभा के किरदार के बाद से पहचाने गए थे। शुभा जी के दो बच्चे हैं, बेटी भावना बलस्वार और बेटा अश्विनी बलस्वार। उनकी बेटी भी उन्हीं की तरह एक बेहतरीन अदाकारा और comedian है। दोस्तों, उम्मीद करती हूँ कि शुभा खोटे की रियल स्टोरी आपको जरूर पसंद आई होगी। video अच्छी लगी तो video को लाइक करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिएगा, ताकि मैं इसी तरीके से hindi फिल्मों के रियल खबरें आप तक पहुंचाती रहूं। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।